साप उन्चुनिंदा जीवों में शामिल है जिनका अस्तित्व डाइनसोल यूग से चला रहा है साप पानी या पानी के बाहर दोनों जगहों पर पाया जाता है विश्व में सापों की तीन हजार से ज़्यादा प्रजातिया पाई जाती है सापों से जुड़ी ऐसी बहुत सी बाते हैं और रोचक तथे हैं जो हम यहाँ पर आपको बतानी जा रहे हैं तो गौर फर्माईएगा विश्व का सबसे छोटा साप थ्रेड्स ने धागा साप है यह कैरिबियाई सागर के सैंक लुसिया माटिनिक तधा बार्व डोस के द्वीपों में पाया जाता है जैसा कि इसके नाम से ही जाहिर है यह बहुत ही जादा पतला और 10 से 12 सेंटिमिटर लबा होता है साप के शरीर का ताप मान बातावरन के ताप के अनुसार घटा बढ़ता रहता है साप भोजन को चबा कर नहीं बलकि इसे साबुत निगल जाता है अधिकांश सापों के जबडे इनके सिर से भी बड़े शिकार को निगल सकने के लिए बनी होते हैं उधारन के लिए अजकर गौर तलब है कि साप अपना मूँ एक सो पचास डिकरी तक खोल सकता है दुनिया में सापों की तीन हजार से ज्यादा प्रजातिया पाई जाती है जिसमें से लगभख 20 प्रतिशत प्रजातिया ही जहरिली होती है भारत में सापों की करीब 300 प्रजातिया पाई जाती है जिसमें से लगभख 20 प्रजातिया विशेली होती है विश्रु का सबसे लंबा साप पाइथन डेटिकुलेट्स होता है जो की 30 फीट तक लंबा होता है और ये दक्षन पूर्व एशिया में पाई जाता है न्यूजिलेंड, आइसलेंड और अंटार्क्तिका ऐसे देश हैं जहां साप बिलकुल नहीं पाई जाते अमेरिका में किंग्स विले इस्थित नैच्रल टॉक्सिन रिसर्च सेंटर के अनुसार दुनिया के सबसे घातक सापों में पाई जाने वाला जहर का इस्तमाल भविश्यमिंग कैंसर की दवबनाने के लिए हो सकता है विश्व भर में कई प्रयोग शालाओं में चल रहे प्रयोगों से पता चलता है कि कुछ सापों के जहर में एक खास किस्म का कंपाउंड होता है जो मानव शरीर के भीतर कैंसर की जड़ माने जाने वाले टूमर की व्रधी पर पूर्ण विराम लगा देता है पानी में रहने वाले साप अपनी तवचा से भी कुछ मात्रा से सास ले सकते हैं जिससे कि वो शिकार की तलाश में पानी के अंदर रह सकते हैं दक्षण एफरिका में पाए जाने वाले होनर्ड वाइपर के सिर्पर दोस्तींग होते हैं एफ्रिका में पाए जाने वाले Black Maba साप के द्वारा खाटे गए लोगों में से निन्ञाउन में प्रितिशत लोगों की मौध हो जाती है। साप साल में 2-3 बार अपनी तवचा बदलते हैं। इस क्रिया को के चली उतारना कहते हैं। ये प्रक्रिया कई दिनों में पूरी होती है, साप सपेरों की बीन की धुन से नहीं, बलकि उनके हावभाव से हरकत करते हैं, क्योंकि साप जन्म जात ही बहरे होते हैं, साप अपनी आखे बन नहीं करते और ना ही वो आखों को छपका सकते हैं, इसलिए वो खुली आखों के स साथ ही सोते हैं केरेडा की मंटोबा प्रांत में हर साथ 30,000 गाटर साप शीत निद्रा के बाद मेटिंग यानि की संभुक क्रिया के लिए घट्टा होते हैं यह धर्ती पर होने वाली सबसे बड़ी सेक्स और जी यानि सामुहिक सेक्स क्रिया है सापों के बारे में दल्चस्प तथे आपको कैसे लगे हमे नीचे कमेंट सेशन में जरूर बताईगा साथ ही इस दल्चस्प जानकारी को लाइक और शैय भी कीजेगा ऐसे और भी कई मज़ेदार तथे हर रात 9 बजे हम आप तक यूँ ही पहुचाते रहेंगे इसलिए चैनल के साथ बनी रहें सब्सक्राइब करें हमारा चैनल ऐसी ही लेटिस्ट और इंट्रस्टिंग निउस के लिए